तो दोस्तों, कद्दू बनाने की रेसिपीज़ आपने बहुत सारी देखी होंगी, पर आज जो तरीका मैं आपके लिए लाई हूँ ना, आपने ऐसी रेसिपी पहले कभी ट्राई नहीं की होगी। आज हम कद्दू को इस तरीके से बनाएंगे ना कि बच्चे क्या बड़े सभी को इतनी पसंद आएगी ना कि एक बार खाने के बाद वो इसे दोबारा ज़रूर डिमांड करेंगे। तो आज की रेसिपी बनाने के लिए सबसे पहले हमने यहाँ पर कद्दू ले लिया है और उसके हम छिलके को अलग करेंगे। वैसे दोस्तों, जो नॉर्मली दूसरी कद्दू की सब्जियां बनती है ना ग्रेवी वाली, उनमें हम छिलकों को नहीं निकालते हैं, बट आज की रेसिपी के लिए हमें यहाँ पर छिलके को कद्दू से अलग करना होगा। साथ ही जो बच्चे होते हैं ना, उन्हें छिलका पसंद नहीं आता, तो छिलके को हम आज यहाँ पर निकाल देंगे। उसके साथ ही जो कद्दू का बीज है हम उसे भी इससे डिस्कार्ड कर देंगे। और उसके बाद हमें क्या करना है, कद्दू के छोटे-छोटे टुकड़े काट कर हमें रेडी करने हैं। तो यहाँ पर आप देखिए, मैंने बढ़िया से छोटे-छोटे टुकड़ों में कद्दू को काट लिया है। अब उसके बाद आप इसे अच्छी तरह से धोकर एक साइड में रख लें। मैंने इसलिए इसे छलनी में रखा है क्योंकि हम इसे बढ़िया से वॉश करेंगे और इसका सारा पानी निकल जाए। तो चलिए अब इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाएंगे सरसों के तेल में। तो यहाँ पे मैंने चार से पाँच बड़े चम्मच सरसों का तेल कढ़ाई में डाल दिया। हम वेट करेंगे कि तेल में से धुआं निकले। जैसे ही आप देखें कि तेल जल चुका है, उसके बाद गैस का फ्लेम लो कर देंगे और इसमें डालेंगे एक टीस्पून जीरा, करी पत्ते डालेंगे और दो सूखी लाल मिर्च मैंने यहाँ पर इस्तेमाल की हैं, जो कम तीखी वाली होती हैं, मैंने आज वो इस्तेमाल की है तड़के के लिए। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और जीरे को कुक होने देंगे। जैसे आप देखें कि हमारा जीरा चटक गया है बढ़िया से, फिर मैंने इसमें डाले हैं दो मीडियम साइज़ के प्याज, या फिर आप कह लीजिए छोटे प्याज। इस रेसिपी में हमें प्याज का इस्तेमाल ज़्यादा नहीं करना, या तो फिर आप एक ही प्याज ले लीजिए बड़ा सा, या तो फिर छोटे-छोटे या मीडियम साइज़ के दो प्याज ले लें। और इन प्याज पे हमें क्या करना है, कुक करना है नॉर्मली रफली काट कर। और यहाँ पर एक चीज़ का ध्यान देना है, जो प्याज का कलर है ना आज की रेसिपी में हमें वो बिल्कुल बदलना नहीं है। प्याज को सिर्फ उतना पकाएंगे जब तक वो ट्रांसपेरेंट ना हो जाए। तो ये देखिए दो से तीन मिनट लगे, बिल्कुल लो फ्लेम पर मैंने प्याज को छोड़ दिया था। प्याज हमारे सिर्फ ट्रांसपेरेंट हो गए, यानी कि आर पार दिखाई दे रहे हैं। इसी तरह के प्याज होने चाहिए। उसके बाद हम इसमें डालेंगे दो हरी मिर्च बारीक कटी हुई और तीन मीडियम साइज़ के टमाटर। टमाटर आज की रेसिपी में हमें थोड़े ज़्यादा चाहिए, ये इसके फ्लेवर को बहुत अच्छे से बैलेंस करेंगे। तो तीन मीडियम साइज़ के टमाटर ले लिए हैं, इन्हें भी मैंने रफली काट लिया था। और उसके साथ ही जो कद्दू हमने धोकर काट कर रखा था वो भी हम टमाटर के साथ ही सब्जी में ऐड कर देंगे। अब दोस्तों कुछ नहीं करना, आप इसे बहुत अच्छी तरह से एक बार मिक्स कर लें और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे सूखे मसाले। तो ये वाली जो मैं सब्जी बता रही हूँ ना आपको, इसे बनाना बहुत आसान है, हर कोई इसे बना सकता है, बट इसका टेस्ट है ना आपको बेहद पसंद आएगा। तो अब यहाँ पर हमने कद्दू डाल दिया, टमाटर डाल दिए, सबको मिक्स कर लिया। अब इसमें जाएंगे सूखे मसाले। तो बहुत ही बेसिक से तीन सूखे मसाले हमें इसमें डालने हैं। नमक हम डालेंगे स्वाद अनुसार, एक तिहाई छोटा चम्मच हम इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर और एक छोटा चम्मच हम इसमें लाल मिर्च पाउडर का डालेंगे। क्योंकि हमने इसमें हरी मिर्च का भी इस्तेमाल किया है, इसलिए लाल मिर्च मैं थोड़ा सा कम इस्तेमाल कर रही हूँ। आप अपने अकॉर्डिंग जैसा भी आपको चटपटा पसंद हो, तीखा फीका, आप अपने अकॉर्डिंग इसमें सूखे मसाले ऐड कर लें, उन्हें बढ़िया से मिक्स कर लें। अब यहाँ पर क्या करना है, गैस का फ्लेम आप बिल्कुल लो कर दीजिए और इसे ढक्कन लगाकर 10 से 8 मिनट के लिए, सॉरी 8 से 10 मिनट के लिए छोड़ दीजिए। अब दोस्तों बिल्कुल लो फ्लेम पर ही छोड़िएगा, क्योंकि टमाटर प्याज का पानी निकलता है तो धीरे धीरे ग्रेवी जो है हमारी चिपकेगी नहीं, ड्राई होने लग जाएगी और काफ़ी हद तक कुक भी हो जाएगी। अब आठ दस मिनट हो चुके हैं और यहाँ देखिए मैंने इसका ढक्कन हटाया है तो हमारे कद्दू है ना काफ़ी हद तक सॉफ्ट हो गए हैं, टमाटर भी सॉफ्ट हो गए हैं, प्याज भी कुक हो चुके हैं बढ़िया से। तो अब इस स्टेज पर क्या करेंगे ना, हमें यहाँ पर इसे मैश करना है। तो दोस्तों यहाँ पर आप चाहें तो पटेटो मैशर की हेल्प से मैश कर लें या तो फिर स्पैचुला की मदद से ही आप इसे बढ़िया से मैश कर सकते हैं। बट पटेटो मैशर की मदद से क्या होता है, ये थोड़ा सा जल्दी और थोड़ा ज़्यादा बढ़िया से मैश हो जाते हैं। तो इस तरह से आप सारे कद्दू को मैश कर लीजिए। दोस्तों जब मैंने आठ से दस मिनट के लिए सब्जी को रखा था ना, तब भी मैंने इसे बीच में एक से दो बार चलाया था ताकि ये बिल्कुल नीचे ना लगे, कोई चांसेस ना हो इसके नीचे लगने के, क्योंकि कद्दू में से पानी बहुत कम निकलता है। इसके लिए आप उसको एक बार चला लीजिएगा, फिर फिर से ढक लीजिएगा। और ये देखिए दस मिनट के बाद कद्दू हमारे बहुत बढ़िया सॉफ्ट हो गए थे। मतलब जब हम मैश कर रहे हैं तो आप देख सकते हैं कितनी आसानी से ये मैश हो रहे हैं। बस ऐसा ही हमें कद्दू को कुक करना है। अब यहाँ पर हमने इसे बढ़िया से मैश कर लिया और अब हम इसे मिक्स करके फिर से सात से आठ मिनट के लिए धीमी आंच पर छोड़ देंगे। लाइक मुझे लग रहा था कि हल्की सी कसर बाकी है, थोड़ा सा सॉफ्ट होना और बाकी है, तो मैंने इसे फिर से कवर करके बिल्कुल लो फ्लेम पर सात आठ मिनट के लिए छोड़ दिया। छोड़ देने का ये मतलब नहीं है कि हम ध्यान ही नहीं देंगे, बीच बीच में एक आधा बार हम इसे चला लेंगे, वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और इसके बाद यहाँ पे मैं इसका ढक्कन हटा देती हूँ। तो अब यहाँ पे मैंने सब्जी को चेक किया तो सब्जी बहुत बढ़िया से एकदम सॉफ्ट हो चुकी है, बढ़िया से कुक हो चुकी है। आप चेक कर लीजिएगा। उसके बाद हम इसमें डालेंगे मैगी मसाला। आधा सैशे मैंने मैगी मसाला इसमें डाला है और साथ ही हम इसमें डालेंगे काफ़ी सारा फ्रेश बारीक कटा हुआ हरा धनिया और इसे बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। तो दोस्तों ये जो एकदम सिंपल वाली सब्जी आपको देखने से लग रही है ना, जब आप इसे खाएंगे ना तो आप इसके दीवाने हो जाएंगे। अब यहाँ पर जब लास्ट में आप इसे सर्व करें तो इसके ऊपर डालें एक बड़ा चम्मच देसी घी। ये सब्जी के स्वाद को चार चांद लगा देगा। आप इसे रोटी पराठा किसी के साथ भी सर्व कीजिए, बच्चे बड़े सब्जी को बड़े ही चाव से खाएंगे। साथ ही इसे बनाना भी बहुत आसान है, बट हमें इसे सिर्फ धीमी आंच पर कुक करना है जिससे इसका फ्लेवर बहुत बढ़ जाएगा। तो आप एक बार इसे पक्का बनाना और मुझे ज़रूर बताना कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना और पहले से ही किया हुआ है तो उसके लिए thank you. Next video में मिलूंगी, बाय।